गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए आज के the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। वोकैबुलरी के पीडीएफ के लिए आप मुझसे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं। मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरे टेलीग्राम ग्रुप के लिंक को एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं वोकैबुलरी की। आज का जो पहला एडिटोरियल दिया गया उसका हेडिंग है hattrick on Mamata Banerjee's third term. पहला जो एडिटोरियल दिया गया वेस्ट बंगाल के बारे में दिया गया है। अभी चुनाव नतीजे आए हैं वहां पे, तो उसके बारे में दिया गया है कि ममता बनर्जी तीसरी बार वहां पे मुख्यमंत्री बनने जा रही हैं लगातार, तो इनके बारे में दिया गया। पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट नहीं है, पर आप वोकैब पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला जो वर्ड है आज का वो है कॉन्सेक्यूटिव। कॉन्सेक्यूटिव वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। कॉन्सेक्यूटिव वर्ड का मतलब होता है लगातार चीजों का होना, क्रमिक होना, लगातार होना या निरंतर होना, उसे बोला जाएगा consecutive. Consecutive periods of time or events happen one after the other without interruption. That is called consecutive. Consecutive के synonyms हैं successive, serial, sequential. Successive, serial और sequential इसके synonyms हैं। Antonyms हैं discontinuous, broken और disordered. Discontinuous, broken, disordered इसके antonyms हैं consecutive word के। अगला शब्द है sheen. Sheen यहाँ पे noun की तरह यूज हुआ है। शीन का मतलब होता है चमक दमक होना, तड़क भड़क होना। जैसे जीत जीत वहां पे ममता बनर्जी जीती हैं, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ है। या रोशनी होना, उसे बोला जाता है sheen. If something has a sheen, it has a smooth and gentle brightness on its surface, that is called sheen. इसके सिनोनिम्स हैं ग्लॉस, शाइन और लस्टर। ग्लॉस, शाइन और लस्टर इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स हैं dullness, darkness, appalling. Dullness, darkness, appalling इसके एंटोनिम्स हैं शीन वर्ड के। अगला शब्द है एस्टाउंडिंग। एस्टाउंडिंग यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एस्टाउंडिंग का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो हमें हैरान कर देने वाली हो, चौंका देने वाली हो, आश्चर्यचकित कर देने वाला होना। ये वर्ड यूज हुआ है दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में कि ममता बनर्जी जो जीत गई हैं तो दूसरी पार्टियां उनसे क्या हो गई हैं, बिल्कुल आश्चर्यचकित रह गई है, अचंभित रह गई हैं। उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ है astounding. If something is is astounding, you are shocked or amazed that it could exist or happen. That is called astounding. Astounding के synonyms हैं amazing, staggering, incredible. Amazing, staggering, incredible. Antonyms हैं boring, dull, unimpressive. Boring, dull, unimpressive. Next word है कोलोसल। कोलोसल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। कोलोसल का मतलब होता है बहुत बड़ा, बहुत विशाल होना। इस वर्ड का यूज हुआ है बहुत ज्यादा मार्जिन से सीटें अर्जित करना। जो ममता बनर्जी की पार्टी ने सीटें ली हैं, बहुत ज्यादा, बहुत अधिक सीटें ली है, बहुत ज्यादा मार्जिन से वो जीती हैं सीटों की सेंस में, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ है colossal. If you describe something as colossal, you are emphasizing that it is very large. That is called colossal. Colossal के synonyms है enormous, gigantic, huge.
Enormous, gigantic, huge. Antonyms है tiny, little, small. Tiny, little, small. अगला शब्द है हमारे पास फेरोसिटी। फेरोसिटी वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। फेरोसिटी वर्ड का मतलब होता है किसी भी चीज में उग्रता होना, प्रचंडता होना, खूंखार पर हो, खूंखारपन होना, उसे बोला जाता है फेरोसिटी। फेरोसिटी का वर्ड का यूज हुआ है EDITORIAL में जब ममता बनर्जी की पार्टी जीती है वहां पे, तो उनके जो कार्यकर्ता है उन्होंने काफी ज्यादा, काफी हिंसक झड़पें की हैं कुछ एक जगहों पे, तो इस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ है फेरोसिटी। इसके सिनोनिम्स है violence, fury, fear, fierceness. Violence, fury, fierceness इसके सिनोनिम्स हैं फेरोसिटी वर्ड के। एंटोनिम्स है gentleness, friend, friendliness, benevolence. Gentleness, friend, friendliness और बेनेवोलेंस इसके एंटोनिम्स है फेरोसिटी वर्ड के। अगला शब्द है रिपोज्ड। रिपोज्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। रिपोज्ड का मतलब होता है, मतलब होता है किसी भी चीज में भरोसा करना, विश्वास करना किसी के ऊपर। जैसे वहां की जनता ने, वेस्ट बंगाल की जनता ने उनको वोट देकर ममता बनर्जी को जिताकर उनमें भरोसा जताया है अपना, उसे बोला गया है reposed. To put trust और confidence in a person और thing, that is called reposed. Reposed के सिनोनिम्स है placed, deposit, reclined. Placed, deposit, reclined. Antonyms है turned, battled, applied. Turned, battled, applied इसके एंटोनिम्स हैं रिपोज्ड वर्ड के। अगला शब्द है वेंट फॉर जगुलर। जगुलर ये वर्ड, ये पूरा ही वर्ड मैंने ले लिया है, एज it is लिखा है EDITORIAL में, वेंट फॉर जगुलर। ये वर्ड यहाँ पे फ्रेज की तरह यूज हुआ है, ये फ्रेज होता है वेंट फॉर द जगुलर। इसका मतलब होता है हम किसी का वीक पॉइंट जानते हैं और उस वीक पॉइंट को जानकर हम उस पर हमला कर दे, उसका कमजोरी का फायदा उठाकर हम उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करें, उसे बोला जाता है फ्रेज में went for the jugular. If you say that some someone went for the jugular, you mean that they strongly attacked another person's weakest point in order to harm them. That is called went for the jugular. अगला शब्द है हबरीज। हबरीज वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। हबरीज का मतलब होता है अभिमानी होना, घमंडी होना या अपनी हेकड़ी दिखाते रहना, उसको बोला जाएगा hubris. If you accuse someone of hubris, you are accusing them of arrogant pride. That is called hubris. Hubris के सिनोनिम्स है pride, arrogance, self importance. Pride, arrogance, self importance. Antonyms है humility, humbleness, modesty. Humility, humbleness, modesty इसके एंटोनिम्स हैं हबरीज वर्ड के।
अगला शब्द है बम्बास्ट। बम्बास्ट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। बम्बास्ट का मतलब होता है आडंबरपूर्ण शब्दों का प्रयोग करना दूसरों को प्रभावित करने के लिए, जिसका कोई अर्थ ही ना हो। हम इस तरह से बातें कर रहे हैं, इस तरह से शब्दों का हम प्रयोग कर रहे हैं जिससे कि दूसरा प्रभावित हो जाए, उसे बोला जाएगा bombast. Bombast is trying to impress people by saying things that sound impressive but have little meaning. That is called bombast. Bombast के सिनोनिम्स है blah, nonsense, rhetoric. Blah, nonsense, rhetoric. Antonyms है simplicity, humbleness, modesty. Simplicity, humbleness, modesty. यहां से हमारा दूसरा EDITORIAL शुरू हो रहा है। दूसरा EDITORIAL का हेडिंग है a lending, lending hand on RBI and the second wave. दूसरा जो EDITORIAL दिया गया है ये आरबीआई के बारे में दिया गया है। वेडनेसडे को आरबीआई का जो गवर्नर है शक्तिकांत दास, उन्होंने आ, कुछ एक घोषणाएं की हैं कि आ, किस तरह से वो कोविड, कोविड की जो सेकेंड वेव है उसको ओवरकम करने के लिए उन्होंने भी मदद का हाथ बढ़ाया है। कम से कम पचास हजार करोड़ रुपए की बात कही है उन्होंने कि जो भी इस फील्ड से जुड़े हुए हैं, जैसे आपके चिकित्सा के क्षेत्र से जो भी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, चाहे वो ऑक्सीजन से संबंधित बात हो या इंस्ट्रूमेंट्स जो हमारे चिकित्सा प्रणाली में जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं, इस तरह की दवाइयों में जो यूज़ जो लोग लगे हुए हैं, जो इस तरह का काम करते हैं, तो उन्हें हेल्प करने की बात कही गई है, उधार देने की बात कही गई है। एमएसएमई की भी बात की गई EDITORIAL में, तो ये इंपॉर्टेंट EDITORIAL है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। हमारा फाइनेंस से रिलेटेड है ये दूसरा जो EDITORIAL है हिंदू का। इसका जो पहला वर्ड है दूसरे EDITORIAL का वो है एलिविएटिंग। एलिविएटिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एलिविएटिंग का मतलब होता है किसी भी तरह की परेशानी को या किसी भी तरह के दर्द को, समस्या को उसमें कमी करना, धीमा कर देना, उसको हल्का करना, उसकी इंटेंसिटी को कम कर देना, उसे बोला जाएगा alleviating. If you alleviate pain, suffering or an unpleasant condition, you make it less intense or severe. That is called alleviating. Alleviating के सिनोनिम्स है easing, mitigating, reducing. Easing, mitigating, reducing. इसके एंटोनिम्स हैं suffering, aggravating, arousing. Suffering, aggravating, arousing. इसके एंटोनिम्स हैं एलिविएटिंग वर्ड के। अगला शब्द है फ्यूरियस। फ्यूरियस वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। फ्यूरियस का मतलब होता है एकदम से उग्र होना, प्रचंड हो जाना, उसे बोला जाएगा furious. Someone who is furious is extremely angry. बहुत ज्यादा गुस्सैल हो जाना, उग्र हो जाना, प्रचंड हो जाना, that is called furious. इसके सिनोनिम्स है angry, wild, fierce. Angry, wild, fierce. Antonyms है calm, peaceful, quiet. Calm, peaceful, quiet. Next word है हमारे पास डेबिलिटेटिंग। डेबिलिटेटिंग वर्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। डेबिलिटेटिंग वर्ड का मतलब होता है किसी को भी दुर्बल कर देना, निर्बल कर देना, शक्तिहीन बना देना, कमजोर बना देना किसी चीज को या किसी चीज का हो जाना ऑटोमेटिक, उसको बोला जाता है debilitating. To debilitate an organisation, society और government means to gradually make it weaker, that is called debilitating. Debilitating के सिनोनिम्स है एग्जॉस्टिंग, वीकनिंग, एनफीबलिंग।
Exhausting, weakening and feebling. Antonyms है restorative, invigorative, revitalising. Restorative, invigorating, revitalising इसके एंटोनिम्स हैं डेबिलिटेटिंग वर्ड के। अगला शब्द है कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब होता है किसी भी चीज में कमी हो जाना, सिकुड़न, संकुचन हो जाना, या हम बोल सकते हैं संक्षिप्तीकरण की प्रक्रिया। तो ये वर्ड जब भी आता है मैं आपको जरूर करके बताता हूँ। ये वर्ड यूज होता है इकोनॉमी की सेंस में, अर्थव्यवस्था की, जब उसकी ग्रोथ रेट जो है वो कम हो जाती है, सिकुड़ जाती है, तो उस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज होता है कॉन्ट्रैक्शन का, हमारी इकोनॉमी की सेंस में यूज होता है। The process of becoming और of making something become smaller और shorter, that is called contraction. इसके सिनोनिम्स है compression, abbreviation, reduction. Compression, abbreviation, reduction. Antonyms है एक्सपेंशन, एक्सपांशन भी बोल सकते हो, expansion, extension, increase. Expansion, extension, increase. अगला शब्द है इंपेरेटिव। इंपेरेटिव यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इंपेरेटिव का मतलब होता है ऐसा कोई काम जो बेहद आवश्यक हो, बहुत महत्वपूर्ण हो, अत्यावश्यक होना, उसे बोला गया है imperative. If it is imperative that something be done, that thing is extremely important and must be done, that is called imperative. इसके सिनोनिम्स है essential, necessary, obligatory. Essential, necessary, obligatory इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है minor, unnecessary, needless. Minor, unnecessary, needless इसके एंटोनिम्स हैं इंपेरेटिव वर्ड के। अगला शब्द एक्सपेडाइट। एक्सपेडाइट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एक्सपेडाइट का मतलब होता है जल्दी जल्दी से कार्य को करना, शीघ्रता से करना, कोई चीज जल्दी जल्दी निपटाना, उसको बोला गया है expedite. If you expedite something, you cause it to be done more quickly, that is called expedite. Expedite के सिनोनिम्स है accelerate, hasten, quicken. Accelerate, hasten, quicken. Antonyms है delay, halt, hinder. Delay, halt, hinder. Next word है प्रोवाइजो। प्रोवाइजो यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। प्रोवाइजो का मतलब होता है हम किसी से किसी तरह के कोई समझौता, एग्रीमेंट हम कर रहे हैं, संधि हम कर रहे हैं, और उससे पहले कुछ एक शर्तें जो पूरी करनी है तभी वो समझौता या वो एग्रीमेंट होगा, वो उस शर्त को पूरा करना अनिवार्य हो, तो ऐसी शर्त को बोला जाएगा प्रोवाइजो, कि वो शर्त पहले पूरी होगी उसी के बाद हम एग्रीमेंट करेंगे, समझौता करेंगे। That is called proviso. A proviso is a condition in an agreement you agree to do something if this condition is fulfilled, that is called proviso. Proviso के सिनोनिम्स है condition, provision, stipulation. Condition, provision, stipulation. Antonyms है deficiency, certainty, ease. Deficiency, deficiency, certainty, ease. Next word है सैंग्विन, और ये सैंग्विन वर्ड आज के the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द है। सैंग्विन का मतलब होता है भविष्य के प्रति आशावादी रहना, आशावान होना।
उसे बोला गया है सैंग्विन। मतलब हम, हम चीज़ें हमारे ही, हमने जैसा सोचा है हमारे ही हिसाब से हम इतना कॉन्फिडेंस है कि हमारे ही तरीके से चीज़ें होनी है आगे, तो इस, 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 इसके प्रति आश्वस्त रहना, आशावादी होना, आशावान होना, उसे बोला जाएगा sanguine. If you are sanguine about something, you are cheerful and confident that things will happen in the way you want them to. That is called sanguine. Sanguine के सिनोनिम्स हैं confident, hopeful, optimistic. Confident, hopeful, optimistic. Antonyms हैं pessimistic, depressed, sad. Pessimistic, depressed, sad, इसके एंटोनिम्स हैं सैंग्विन वर्ड के। तो ये सैंग्विन वर्ड आज की the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द था। यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आपसे हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो आज की the Hindu editorial vocabulary में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.